हर वर्ष 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर पर समाज में दिव्यांगों के विकास और पुनरुद्धार के अलावा बराबरी के अवसर मुहैया कराने पर जोर देने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस मनाया जाता है और दिव्यांगों के उत्थान के लिए उनके अधिकारों के बारे में समाज में लोगों में जागरूकता लाने, उनके स्वास्थ्य पर ध्यान देने, उनकी सामाजिक और आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं। इन सब के अलावा आपको बता दें कि सिस्टम की मार झेल रहे कोरिया के एक दिव्यांग व्यक्ति जो आज दुकान दुकान जाकर भीख मांगने को मजबूर हैं। सिस्टम ने इनके साथ गंदा मजाक कर आज लोगों के बीच भी मजाक बना दिया है। इनका नाम रुपेश है, जो छोटे हाइट और पैरों से दिव्यांग हैं। हालांकि डंडे के सहारे ये चल फिर लेते हैं। प्रशासन ने कैंप लगाकर दिव्यांगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए शासकीय कार्यालयों में कलेक्टर दर में नियुक्ति की थी। उनमें से एक रुपेश भी थे, जिनको जिला मुख्यालय एसडीएम कार्यालय में भृत पद पर रखा गया था। फिलहाल तीन महीने में पेमेंट के लाले पड़े, जिससे घर की आर्थिक स्थिति गड़बड़ा गई और भूखे रहने की नौबत तक आ गई। कई बार उच्च अधिकारियों से गुहार लगाने के बाद भी सिस्टम ने इनकी नहीं सुनी तो इन्हें नौकरी छोड़कर भीख मांगने पर मजबूर होना पड़ा। सोनहत साप्ताहिक बाजार के दिन सोनहत में रुपेश भीख मांगते नजर आए तो हमारी न्यूज टीम ने उनका हालचाल जाना, तब वे अपना दुखड़ा सुनाते सुनाते रो पड़े। रुपेश ने बताया कि वे अपनी पत्नी के साथ सलका में रहते हैं और इसी तरह गांव-गांव जाकर भीख मांगकर गुजर बसर करते हैं। उनके पास और दूसरा कोई सहारा नहीं है। इनका दर्द देखकर यह साफ हो गया कि सिस्टम में बैठे लोगों ने सिस्टम को ही अपंग बना दिया है। सरकार दिव्यांगों के उत्थान के लिए लाख प्रयास क्यों न कर ले, पर ये लोग उसे अपंग ही बनाकर रखेंगे।
अधिकारी के पास में जो पहले कलेक्टर जो रहे वो लगाए थे तो उनको मैं आवेदन तीन चार मरतबे में दे चुका, कोई मेरे को मतलब ही नहीं हुआ हाँ कि हाँ मिलेगा नहीं मिलेगा इस टाइप का। वो कलेक्टर चले गए तो फिर नया कलेक्टर आए, उनके पास भी तीन चार आवेदन में दिया तो वो भी कुछ नहीं हुआ। अब जो पैकरा एस डी एम कार्यालय में पहले थे, वो बोले रहे कि मैं सौ रुपया के हिसाब से महीना में तीन हज़ार रुपया दूँगा, वो भी कुछ नहीं हुआ, तीन महीना कर चुका। अपना यही तो मांग जाँच के अपना दुकान दुकान में अपना जो भी मिलता है दो सौ अढ़ाई सौ अपना इसी में गुजारा कर ले रहा हूँ। बाकी मेरा कोई सहारा नहीं है देने वाले।
वेतन तो उसका मिल ही जाएगा और कोशिश यही रहेगी कि वो जो पहले से काम कर रहा था उसको उसकी नौकरी भी वापस मिल जाए।
खैर, आज दिव्यांग दिवस है जो हर साल आते रहेंगे। असल में ऐसे दिव्यांग की हालत में जब सुधार दिखने को मिले तभी हमें यह दिवस मनाना चाहिए। अब देखना होगा कि खबर देखने के बाद सिस्टम की अगली चाल क्या होगी। क्या रुपेश का बकाया वेतन और छोड़ी गई नौकरी उसे वापस मिल सकेगी या भीख ही उसका अंतिम सहारा होगा।